नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे ही होंगे। मेरा नाम है Deepak, welcome back to the channel. So दोस्तों, फाइनली सुजुकी ने जिक्सर 250 और Gixxer SF 250 इन दोनों बाइक्स के BS6 model को इंडियन टू व्हीलर मार्केट में ऑफिशियली लॉन्च कर दिया है। हालांकि सुजुकी ने इन दोनों बाइक्स को अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पे पहले ही अपडेट कर दिया था, लेकिन इन दोनों बाइक्स का प्राइस रिवील नहीं हुआ था। लेकिन दोस्तों, अभी इन दोनों बाइक्स के बारे में सभी डिटेल्स रिवील हो चुकी हैं। सो आज की वीडियो में हम Gixxer SF 250 और Gixxer 250 के BS6 model के बारे में डिटेल में बात करेंगे। सो अगर आपको इन दोनों बाइक्स के बारे में सब कुछ जानना है तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना, और अगर आपने अभी तक चैनल को Subscribe नहीं कर रखा है तो चैनल को Subscribe कर लो। दोस्तों, अगर आपका कोई भी डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो या फिर Instagram पे भी डीएम कर सकते हो। सो बिना टाइम वेस्ट किए चलो यार स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। दोस्तों, सुजुकी ने रिसेंटली ही Gixxer SF 250 और Gixxer 250 इन दोनों बाइक्स के प्राइस को रिवील कर दिया है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं इन दोनों बाइक्स के प्राइस के बारे में। दोस्तों, BS6 Suzuki Gixxer 250 का एक्स शोरूम प्राइस है one lakh sixty three thousand four hundred और BS6 Suzuki Gixxer SF 250 का एक्स शोरूम प्राइस है वन लाख सेवेंटी फोर थाउजेंड और Gixxer SF 250 के मोटो जीपी एडिशन के लिए आपको वन थाउजेंड एक्स्ट्रा स्पेंड करना पड़ेगा, क्योंकि मोटो जीपी एडिशन का एक्स शोरूम प्राइस है one lakh seventy five thousand. So दोस्तों, इन दोनों बाइक्स के BS6 variant का प्राइस फोर थाउजेंड के आसपास इंक्रीज हुआ है। और दोनों बाइक्स में चेंजेस के बारे में अगर बात करें तो Gixxer 250 और Gixxer SF 250 दोनों बाइक्स के अंदर मेजर चेंज है BS6 compliant engine का। पहले इन दोनों बाइक्स का इमिशन स्टैंडर्ड था BS4 और अभी इन दोनों बाइक्स का इमिशन स्टैंडर्ड है BS6। बाकी इन दोनों बाइक्स में कोई भी मेजर चेंज नहीं है। तो इंजन की अगर बात करें तो दोनों बाइक्स के अंदर वही सेम 249 सीसी का four stroke single cylinder oil cooled standard fuel injected BS6 compliant engine है, जो मैक्सिमम पावर जनरेट करता है 26.5 PS की और मैक्सिमम टॉर्क प्रोड्यूस करता है 22.2 न्यूटन मीटर का विद 6 स्पीड ट्रांसमिशन। दोस्तों, दोनों बाइक्स के BS6 variant की पावर आउटपुट सेम है, लेकिन maximum torque output 0.4 newton metre कम हो गई है। लेकिन इसकी वजह से इन दोनों बाइक्स की ओवरऑल परफॉर्मेंस पे कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा। दोनों बाइक्स के BS6 model में आपको वही सेम परफॉर्मेंस देखने को मिलेगी। और दोस्तों, दोनों बाइक्स के BS6 variant की इंजन रिफाइनमेंट BS4 के मुकाबले बेटर है। सो दोस्तों, सुजुकी की ये दोनों बाइक्स पहले भी वैल्यू फॉर मनी बाइक्स थी और अभी भी ये दोनों बाइक्स वैल्यू फॉर मनी है, क्योंकि इन दोनों बाइक्स का प्राइस सिर्फ 4000 ही इंक्रीज हुआ है। तो मेरे अकॉर्डिंग ये दोनों बाइक्स 2 लाख रुपए के अंदर सबसे बेस्ट चॉइस हैं, जिनको आप अभी इंडियन टू व्हीलर मार्केट में परचेज कर सकते हो। दोस्तों, फीचर्स की अगर बात करें तो दोनों बाइक्स के अंदर कोई भी चेंज नहीं है। दोनों बाइक्स के अंदर वही same conventional telescopic front forks हैं और रियर में एडजस्टेबल मोनोशॉक सस्पेंशन है। ब्रेकिंग सिस्टम की अगर बात करें तो दोनों बाइक्स के अंदर वही सेम 300 mm की फ्रंट डिस्क है, 220 mm की रियर डिस्क है with standard dual channel ABS। दोस्तों, दोनों बाइक्स के इलेक्ट्रिकल फीचर्स के बारे में अगर बात करें तो Gixxer SF 250 के अंदर ट्रिपल LED headlight है, LED tail light है और Gixxer 250 के अंदर फ्लैट फुल LED headlight है और वहीं सेम LED tail light है। और दोनों बाइक्स के अंदर same fully digital instrument console है।
जिसके अंदर सारे फीचर्स फुली डिजिटल हैं। दोस्तों टायर्स की अगर बात करें तो दोनों बाइक्स में 110 अपॉन 70 सेक्शन का फ्रंट टायर है, 150 अपॉन 60 सेक्शन का रियर टायर है। तो दोनों बाइक्स के अंदर सुपर वाइड ट्यूबलेस टायर्स हैं। अब बात करते हैं दोनों बाइक्स के डायमेंशंस के बारे में। तो दोस्तों दोनों बाइक्स की सीट हाइट है 800 mm, तो ये दोनों बाइक्स शॉर्ट और लॉन्ग राइडर्स दोनों के लिए कंफर्टेबल हैं। शॉर्ट राइडर्स बड़े इजीली इन दोनों बाइक्स को राइड कर सकते हैं। और दोस्तों ये दोनों बाइक्स लॉन्ग राइडिंग के लिए कंफर्टेबल हैं क्योंकि दोनों बाइक्स का राइडिंग पोस्चर काफ़ी अच्छा है। Gixxer SF 250 के अंदर clip on type handle bar है, लेकिन उस बाइक के अंदर बहुत ज़्यादा एग्रेसिव पोस्चर नहीं है। तो Gixxer SF 250 के साथ इजीली लॉन्ग राइड कर सकते हो। और Gixxer 250 के अंदर बार टाइप हैंडल बार है और अपराइट राइडिंग पोजीशन है, तो ये बाइक भी लॉन्ग राइडिंग के लिए कंफर्टेबल है। दोस्तों दोनों बाइक्स का ग्राउंड क्लियरेंस है 165 mm और फ्यूल कैपेसिटी है 12 लीटर्स की। वेट की अगर बात करें तो Gixxer SF 250 का वेट है 161 kg और नेकेड Gixxer 250 का वेट है 156 kg। तो दोनों बाइक्स का पावर टू वेट रेशियो भी काफ़ी अच्छा है क्योंकि अपनी सेगमेंट के अंदर दोनों बाइक्स की पावर और टॉर्क आउटपुट काफ़ी अच्छी है। दोस्तों सुजुकी की ये दोनों बाइक्स डायमंड फ्रेम पे बेस्ड हैं और दोनों ही बाइक लाइट वेट मशीन है। सो दोस्तों सुजुकी ने Gixxer SF 250 और Gixxer 250 इन दोनों बाइक्स को ऑफिशियली लॉन्च कर दिया है। अगर आप इन दोनों बाइक्स का काफ़ी टाइम से वेट कर रहे थे तो अभी ये दोनों बाइक्स लॉन्च हो चुकी हैं और जून के मिड तक ये दोनों बाइक्स सुजुकी के शोरूम्स में भी आ जाएंगी और डिलीवरी भी इन दोनों बाइक्स की जल्दी ही स्टार्ट हो जाएगी। तो आप इन दोनों बाइक्स को परचेज कर सकते हो। सो दोस्तों आज की अपडेट थी Gixxer 250 और Gixxer SF 250 के बारे में। I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर इस वीडियो से कुछ भी आपका फायदा हुआ हो तो लाइक ज़रूर कर देना और अगर आपने अभी तक Subscribe नहीं कर रखा है तो Subscribe कर लो। सो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में। Till then stay home stay safe.